हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। तो फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ। जैसे मैं हर बार हमारे काफ़ी वीडियोस हो चुकी हैं, 230 से ऊपर वीडियो हो चुकी हैं, आप देखिए काफ़ी नॉलेज आप गेन करोगे उनसे। तो आज का वीडियो हमारा ऑटो लेवल से हम कैसे स्लोप प्रोवाइड करते हैं। मैंने दो तीन दिन पहले एक वीडियो डाली थी जिसमें बताया था कि हम प्रोवाइड कैसे करते हैं। अगर वन रेशो टू हंड्रेड दी है, वन रेशो हंड्रेड दी है, या टू परसेंट या फाइव परसेंट स्लोप दी है, उसको आपको कैसे प्रोवाइड करना होता है साइट पे। तो काफ़ी कमेंट्स आए कि सर ऑटो लेवल से बताइए प्रैक्टिकल करके कि हम कैसे स्लोप प्रोवाइड करते हैं। तो उसी पे मैं टॉपिक लेके आया हूँ। पहले मैं आपको साइट का भी दिखा देता हूँ कि कैसे हम काम करते हैं, मतलब ऑटो लेवल से कैसे प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद क्या करूँगा, थियोरेटिकल वे से अच्छे से मतलब पेपर पे समझाऊंगा कि हम कैसे प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि इधर मैं अच्छे से बता नहीं पाऊंगा क्योंकि हमारा काम चलता रहेगा और इधर से आप अच्छे से पकड़ नहीं पाओगे। तो वैसे ही मैं थियोरेटिकल इसके बाद बताता हूँ। ऐसे सामने देख रहे हो स्टाफ रखा हुआ है, तो विद the help staff और ऑटो लेवल जो हमारा रहता है डंपी लेवल, इससे हम पूरी स्लोप दे देते हैं। एक बार हमें reduce level T D B M हमें मिल जाए कि हमारा जो लोएस्ट लेवल इतना रहेगा, हाईएस्ट लेवल इतना रहेगा, उसके हिसाब से हम स्लोप प्रोवाइड कर देते हैं। तो इसके बाद मैं थियोरेटिकल भी पार्ट बताऊंगा आपको, उसमें आपको अच्छे से समझ आएगी, लेकिन आप एक बार थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि कैसे प्रोवाइड करनी है साइट पे, वो आप देख लो एक बार, मैं बताता जाता हूँ साथ साथ में, लेकिन आप जो थियोरेटिकल पार्ट लास्ट में मैं बताने वाला हूँ उसमें आपको ज़्यादा समझ आएगी। तो इसमें क्या हो रहा है कि देखो वो सामने उसने मतलब मार्किंग कर दिया, ऑटो लेवल से मार्किंग कर दिया कि ये लेवल आ गया आपका, एक बार फिक्स हो गया, मिस्त्री को पता चल गया इस लेवल तक आपको कंक्रीट को लेना है। तो वो वैसे वैसे विद the help of जो फंटी रहती है उससे वो लेवल करता जाएगा। अभी ये पार्ट ख़त्म हो गया है जो हमारा प्रैक्टिकल पार्ट था। अभी मैं आपको दिखाता हूँ हमारा थियोरेटिकल पार्ट जो है हमारा, ठीक है फ्रेंड्स।
तो अभी मैं करता हूँ जो मैं थियोरेटिकल पार्ट की बात। तो इसमें क्या है हमारा, सबसे पहले ये रहा हमारा ऑटो लेवल, जो भी डंपी लेवल है हमारा, ठीक है। और ये रहा हमारा टीबीएम, जहां हम हमको स्टाफ लेके जो मतलब आ, हमारा बेंचमार्क है, जहां से हमारा आरएल पूरी बिल्डिंग का जहां जो भी रेफरेंस पॉइंट है वहां पे आपको स्टाफ रखना है, ठीक है। ये स्टाफ रख दिया, रीडिंग स्टाफ। ये मैं फिर से बता दूं, ये जो फ्रेशर्स हैं या न्यू साइट इंजीनियर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है उनके लिए, क्योंकि ये नॉलेज आपको साइट पे जाके मिलेगा। तो ये मैं पहले ही बता रहा हूँ, तो काफ़ी काम आपके आने वाला है ये। तो ये रीडिंग स्टाफ है, तो आरएल कितना हमारा अट्ठाईस दो सौ, ठीक है, ये आरएल है। और जहां हमें स्लोप प्रोवाइड करनी है, ये मैंने एक एग्जांपल ले ली है, ये ड्रेन है हमारा और ये रोड है या स्लैब ले लो, जो भी है, यहाँ से स्लोप यहाँ देनी है, वन रेशियो हंड्रेड की स्लोप देनी है। और जो एंड पॉइंट है जहां स्लोप आपको खत्म करनी है, जहां से पानी अपना ग्रेविटी से गिर जाएगा वो कितने हैं, सत्ताईस दो सौ, ठीक है। अभी जो फर्स्ट स्टेप है, पहले हमें पता होना चाहिए कि वन रेशियो हंड्रेड है। ये मैंने पहले वीडियोस में दिखा चुका हूँ कैसे स्लोप निकालते हैं, इसमें भी बता दूंगा, जल्दी से बताऊंगा। लेकिन तो पहले क्या करना है, जो वन रेशियो हंड्रेड उसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देना, ये आ गया, इसको मल्टीप्लाई करें तो दस एम एम क्या आया, हर एक मीटर पे आपको दस एम एम स्लोप देनी है। तीन मीटर है तो तीस एम एम आएगी। तो ऐसे निकालना हो, कैसे निकालेंगे, one ratio hundred slope, slope divide by तीन मीटर, तो तीन मीटर हमारा डिस्टेंस है, तो कैसे थ्री ये हो गया और ये हो गया, उसको मीटर एम एम में कन्वर्ट कर देंगे तो ये आ गया। क्यों मैंने जल्दी जल्दी बताया, क्योंकि इस पे पहले वीडियो है तो आप वो देख सकते हो, उसको आपको अच्छे से समझ आएगा। इधर देखोगे आपको यहाँ भी अच्छे से समझ आ जाएगा। सिंपल फंड है, कुछ ज्यादा इसमें है नहीं है। तीस एम एम हमें स्लोप मिल गई। अभी क्या करना है, अभी काम आ जाता है सब ऑटो लेवल का। हमने स्टाफ रखा यहाँ और हमें रीडिंग मिली थाउजेंड एम एम, मतलब एक मीटर रीडिंग मिली। इधर से स्टाफ रखा मैंने और यहाँ रीडिंग देखी, यहाँ हाइट की नहीं लेको, मतलब ये मैं एग्जांपल ली हुई है, तो यहाँ लगा लो, यहाँ स्टाफ रखा हुआ है। तो टीवीएम पे हमें मिली, जहाँ टीवीएम होगा आपका रेफरेंस पॉइंट होगा, हमें मिली एक मीटर, ये आ गया। और उधर आर एल कितना है, अट्ठाईस दो सौ, तो दोनों को प्लस कर देंगे। दोनों को प्लस किया तो हमारा कितना आ गया, उनतीस दो सौ एम एम, ठीक है, उनतीस दो सौ मिल गया। अभी हमें आना है सत्ताईस दो सौ पे, मतलब ये हमारा यहाँ से स्लोप स्टार्ट होगी यहाँ तक। ये क्लाइंट भी कहता है कि आपको ये पॉइंट आपको, मतलब क्योंकि यहाँ ड्रेन बन चुका है पहले का, ये मैं एग्जांपल ऐसे लिए, तो यही आर एल तक आपको स्लोप लाना है। इसमें ज़्यादा डीप जाओगे नहीं, अभी जब साइड पे जाओगे तो ये चीज़ें आपको अपने आप पता चलती जाएंगी। तो सत्ताईस दो सौ तक जाना है, तो जो वैल्यू आई है उसको माइनस कर देंगे उसमें से, तो हमारा आ गया दो मीटर। दो मीटर हमें स्टाफ की रीडिंग मिल गई। अभी आपको कैसे स्लोप प्रोवाइड करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। पहली रीडिंग है, यहाँ आपको दो हज़ार रीडिंग लेनी है, ठीक है। और दूसरी जो यहाँ रीडिंग लेनी है वो कितनी लेनी है, उन्नीस सौ। मैं बताते जाता हूँ क्या चीज़ है, मैं बताता हूँ। यहाँ रीडिंग लेनी है उन्नीस सौ अस्सी, यहाँ रीडिंग लेनी है आपको उन्नीस सौ सत्तर। जैसे मैंने बताया था, जैसे मिस्त्री था वो जहाँ स्लैब थी हमारी वहाँ स्टाफ पकड़ते जा रहा था और निशान लगाता जा रहा था, उसी हिसाब से उसको पॉइंट मिलता जा रहा था, वो लेवल करते जाता। अभी ये क्या किया मैंने उन्नीस सौ नब्बे, क्या ये दो मीटर आई हमारा लोएस्ट पॉइंट, यहाँ तक हमारा पानी अपने आप पहुंच जाएगा। उसके ऊपर जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाएगी मतलब तो हमारी स्टाफ की रीडिंग कम हो जाती, कम हो जाएगी। जैसे पहले दो हज़ार थी तो दस एम एम ऊपर हुआ तो उन्नीस सौ नब्बे हो गई, तो यहाँ से यहाँ कितनी स्लोप हो गई, तीस एम एम की स्लोप आ गई, ठीक है। तो लास्ट जो रीडिंग देखो कितनी, उन्नीस सौ सत्तर। अगर रीडिंग देखोगे तो ये हाइट अपने आप यहाँ हाइट मेंटेन हो जाएगी, यहाँ से स्लोप नीचे आता जाएगा पानी। तो ये फंडा रहता है ऑटो लेवल से कैसे करते हैं। टीवीएम होता है उस पर स्टाफ रखते हैं, उसकी रीडिंग ले लेते हैं, जहां आपको मिनी जो लोएस्ट पॉइंट है उसको उसमें से माइनस करेंगे, आपको जो वैल्यू मिलेगी वहाँ तीस एम एम दस हज़ार एम एम प्रोवाइड कर देना। इसमें क्या हो गया, हर एक मीटर पे अगर एक मीटर ले लो, एक मीटर यहाँ प्रोवाइड की, फिर यहाँ प्रोवाइड की, यहाँ प्रोवाइड की, यहाँ आ गया हमारा, मतलब तीस एम तीस एम एम या पच्चीस तीस एम एम आपको स्लोप यहाँ हो गई। तो यही फंडा रहता है ऑटो लेवल से कैसे हम करते हैं। अगर कोई क्वेश्चन आपको यहाँ नहीं पता चला कुछ चीज़ जो फ्रेशर है तो आप मुझको पूछो, मैं उसमें आपको तुरंत जवाब दूंगा। तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो। Thank you.